Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और जैसे कि पिछली वीडियोस में हमने देखा इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर लाइव होस्ट आइडेंटिफिकेशन के अंदर हमने आरपिंग, एफपिंग और एचपिंग थ्री को कैसे प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं उसके बारे में हमने जाना। और आज की वीडियो में हम देखने वाले कैसे आप masscan और T S C ping six को यूज कर सकते हैं और जो नेट कैट है उसके बारे में हम अगली वीडियो में डिटेल्ड में जानने वाले हैं। So guys, without making any delay let's continue. तो सबसे पहले हम जान लेते हैं आखिर masscan क्या है। masscan एक तरह का स्कैनिंग टूल है, जैसे कि nmap होता है, और इसका काम होता है किसी भी वेबसाइट या फिर जो डिवाइसेस होती हैं उनके पोर्ट्स नंबर को चेक करना कि वो ओपन है या फिर डेड है। तो इसको यूज करने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारे टर्मिनल में ओपन हो जाएगा। तो उससे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर पे चले जाते हैं और फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं जो भी हमारी टारगेटेड वेबसाइट है उसका नेम। सो गाइस, जो भी आपकी टारगेटेड वेबसाइट है उसको आपको ओपन कर लेना है अपने ब्राउज़र के ऊपर और फिर इसको हम मिनिमाइज कर देंगे। तो फिर इस टूल को यूज करने से पहले हम जान लेते हैं आखिर उस वेबसाइट की आईपी एड्रेस क्या है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अपना एक दूसरा टूल यूज करेंगे। आप D N S enum, D N S recon या जो भी स्टार्टिंग में हमारे पास यहाँ पर डी एन एस एनालिसिस के अंदर टूल्स है तीनों, इनका यूज करके उनका आईपी एड्रेस निकाल सकते हैं। बट हम एक और टूल के बारे में जान लेते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर सिंपली राइट क्लिक करके न्यू विंडो पर क्लिक कर देता हूँ और फिर मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ एन एस लुकअप और फिर इंटर कर देता हूँ और फिर मैं यहाँ पर वेबसाइट का नेम डाल देता हूँ। उसके बाद मैं इसको इंटर कर देता हूँ। तो इसकी स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। अभी ये मुझे आईपी एड्रेस लाकर दे देगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो एड्रेस है वो आ चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, मूव करते हैं अपने पहले वाले टूल पर। तो इसको मैं पहले मैक्सिमाइज कर देता हूँ और फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं सूडो एसईओ, क्योंकि ये बिना रूट एक्सेस के नहीं चलेगा, क्योंकि ये बिना रूट एक्सेस के वर्क नहीं करेगा। और फिर हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। सो गाइस, हमें रूट एक्सेस मिल चुका है। तो अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो आपको पता ही होगा कि कैसे masscan को यूज करने का तरीका हम निकाल सकते हैं। तो जिसने नहीं देखा वो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम सिंपली क्या करेंगे, मैन टाइप करके उसके बाद जो भी हमारा टूल है जिसके बारे में हमें जाना है उसको यहाँ पर हम टाइप कर देंगे। तो मैं यहाँ पर मैन masscan टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हम इसको एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप इससे क्या-क्या चीज़ें निकाल सकते हैं। तो इसको आप जब प्रैक्टिकल करेंगे तो ध्यान से पढ़ना और प्रैक्टिस करना। अभी के लिए मैं इसको एग्जिट करता हूँ क्यू पर क्लिक करके। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको प्रैक्टिकली कैसे यूज करते हैं उसके बारे में जान लेंगे। तो पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं masscan. उसके बाद हम दे देते हैं हाइफन पोर्ट नंबर। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि पूरी वर्ल्ड में पोर्ट नंबर 65,500 तक रहता है। तो यहाँ पर हम अपने टारगेट के ऊपर जीरो से लेकर जितने भी पोर्ट्स हैं उन पर स्कैनिंग करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ zero hyphen sixty five thousand five hundred thirty five और फिर मैं इसको स्पेस डालकर यहाँ पर मैं रेट लगा देता हूँ क्योंकि masscan जाना जाता है अपने स्पीड के लिए। ये nmap से भी फास्ट होता है, इसलिए मैक्सिमम जो पेंटेस्टर होते हैं वो इनका यूज लेते हैं। इसलिए जो मैक्सिमम पेंटेस्टर हैं वो इसका यूज करते हैं। तो यहाँ पर मैं हाइफन हाइफन लगाकर रेट लगा देता हूँ और फिर रेट के अंदर मैं डाल देता हूँ टेन थाउजेंड और फिर मैं यहाँ पर अपना आईपी एड्रेस डाल देता हूँ। इसको हम अपने दूसरे टूल से आईपी निकाल लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा आईपी, इसको मैं मैक्सिमाइज कर देता हूँ और यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद हम इसको एंटर करके रन कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी स्पीड इतनी फास्ट है कि ये सभी पर स्कैन होना स्टार्ट हो चुकी है। ये सारी पोर्ट्स ओपन है इस वेबसाइट के अंदर। तो वेट करते हैं, देखते हैं कि ये सभी कहाँ तक जाती है और कितने पोर्ट्स यहाँ पर ओपन है, इस वेबसाइट के अंदर कितने पोर्ट्स ओपन है। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो इसी तरह से आप इस टूल का यूज करके अपने टारगेटेड वेबसाइट के जो भी पोर्ट्स ओपन है उनके बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वेबसाइट के अंदर हमें मिला है forty six thousand three hundred sixty three open ports. तो इसी तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको कट करते हैं और फिर हम इसको भी कट कर देते हैं और फिर एप्लीकेशन के अंदर जाकर हम लाइव होस्ट आइडेंटिफिकेशन के अंदर thcping6 के बारे में जान लेते हैं। तो बेसिकली जो thcping6 है इसका यूज होता है जो IPv6 addresses होती हैं उनको मैक एड्रेस में चेंज करना। तो अभी बहुत सारे एडवांस टूल आ चुकी हैं जैसे कि nmap, इसीलिए इस टूल का यूज उतना नहीं होता है। बट यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे आप सभी टूल्स का यूज कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर इस टूल को भी प्रैक्टिकली चेक करने वाले हैं। तो इस टूल का यूज क्या होता है, जो IPv6 है उसको मैक एड्रेसेस में चेंज कर देता है और आपके ईथरनेट के अंदर जो भी मैक एड्रेसेस कनेक्टेड होते हैं या फिर जो भी डिवाइसेस कनेक्टेड होते हैं उनके सभी डिटेल्स निकाल कर दे देता है। तो इसको यूज करने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे और जैसे कि बाकी टूल्स को हमने यूज किया था उसी तरह से इस टूल को भी हम यूज कर सकते हैं। बट यहाँ पर जो मैं कमांड्स डालूंगा उनको आप ध्यान से देखिएगा और प्रैक्टिस करने के टाइम पे उन सभी कमांड्स को जैसे जैसे मैंने टाइप कर रखा है उसी तरह से कीजिएगा, नहीं तो आपको एरर्स आ सकती हैं। तो इसको मैं मैक्सिमाइज कर देता हूँ और फिर मैं यहाँ पर कमांड डालता हूँ sudo su और फिर हम यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देते हैं। तो हमें रूट एक्सेस मिल चुका है और अब हम इसको क्लियर कर देते हैं। और फिर मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ ATK6 और फिर एड्रेस 6 स्पेस डालकर पहले हम न्यू टैब ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हम टाइप करते हैं ifconfig, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे इंटरनेट का IPv6 दिख रहा है। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से कॉपी करके फिर हम यहाँ पर आकर इसको पेस्ट कर देते हैं और फिर मैं इसको एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने मेरे जो IPv6 था उसको मैक एड्रेस में चेंज कर दिया है। इसी तरह से आप इसका यूज करके आपके इंटरनेट के अंदर जो भी डिवाइसेस कनेक्टेड है उनके बारे में डिटेल्स निकाल सकते हैं, उनका मैक एड्रेस निकाल सकते हैं। तो अभी हम उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपली टाइप करता हूँ ए टी के सिक्स, उसके बाद हाइफन एल आई सिक्स, उसके बाद मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ ईथो ए टी एच, उसके बाद जीरो, उसके बाद मैं इसको इंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है और हमारे सिस्टम के अंदर कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्टेड नहीं है, इसीलिए उनका मैक एड्रेस यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप लाइव होस्ट आइडेंटिफिकेशन के अंदर masscan और T S C ping six को यूज कर सकते हैं और कैसे आप सभी पोर्ट्स के बारे में और जो मैक एड्रेस है उनके बारे में जान सकते हैं। और अगली वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप नेटकैट को प्रैक्टिकली यूज कर सकते हैं। So till then, stay safe, stay secure, thank you.